नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है M.S SSC NOTES में। दोस्तों, हाजिर है आप सामने एक ऐसा वीडियो लेके जो कि आपकी डिमांड पे इस वीडियो को आपके लिए हमने तैयार किया है, जो कि है स्क्रूटनीस्पेशल वीडियो। जी हाँ दोस्तों, जैसे ही अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती का परिणाम घोषित हुआ तो आपके ढेर सारे प्रश्न हमारे पास आए, क्योंकि ऐसे बहुत से अभ्यर्थी थे जो कि जिनका परिणाम उनके अकॉर्डिंग सही नहीं आया है और वे अपनी उत्तर पुस्तिका को पुनः देखना चाहते हैं। तो ये वीडियो आप ही के लिए है। तो क्या करना है, वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखना है। चैनल पर नए हैं दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा। दोस्तों, सबसे पहले तो हम आपको एक इन्फॉर्मेशन ये देना चाहते हैं कि जब आप लोगों ने अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती के लिए आवेदन करना प्रारंभ किया था, उसके पहले एक शासनादेश आया था। तो वो, वो शासनादेश जो था, सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा 2018 को संपन्न कराए जाने हेतु एक समय सारणी जारी की गई थी। और उसी में आप देखेंगे बाईसवां पॉइंट ये दिया गया था, परीक्षा फल प्रकाशन। ठीक है, तो आप जब इसमें जब जाएँगे तो यहाँ पे स्क्रूटनी को लेकर एक पॉइंट मेंशन किया गया था पॉइंट नंबर 23 में, जिसमें कि ये बताया गया है कि अभ्यर्थी सहायक अध्यापक भर्ती की जो परीक्षा है, परीक्षा की अपनी उत्तर पुस्तिका की स्कैंड कॉपी, ठीक है, स्कैंड कॉपी परीक्षा फल घोषित होने की तिथि से एक वर्ष के भीतर 2000 शुल्क का डिमांड ड्राफ्ट देकर प्राप्त कर सकता है। यानी कि जो आपके मन में प्रश्न था क्या हम अपनी कॉपियों को हम देख सकते हैं, यस आर नो, तो इसका आंसर है यस। यानी कि जो भी अभ्यर्थी अपनी कॉपियां देखना चाहते हैं कि उन्होंने कि आपका नंबर ऐसे इतना कम क्यों आया, किस वजह से आया, तो आप बिल्कुल अपनी कॉपी को देखने के लिए स्वतंत्र हैं। उसके लिए आपको दो हज़ार रुपये का डिमांड ड्राफ्ट बनवाना पड़ेगा, ठीक है। और डिमांड ड्राफ्ट सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकरण पक्ष में किसी भी राष्ट्रीयकृत बैंक में आहरित और इलाहाबाद में देय होगा। तो जो भी अपनी कॉपियों को देखना चाहते हैं तो चाहे आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और इस पॉइंट के अकॉर्डिंग आप जो है अपनी कॉपियों को देख सकते हैं। अब बात ये आती है कि यदि आपने अपनी कॉपियों को देखने के बाद अगर आप उससे असंतुष्ट हैं तो क्या आपके पास कोई ऑप्शन है, क्या आप उसका कुछ विरोध कर सकते हैं? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पॉइंट नंबर 24 में ये भी बताया गया है, कानूनी अधिकार क्षेत्र सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा के आयोजन से संबंधित सभी विवाद केवल माननीय उच्च न्यायालय इलाहाबाद के अधिकार क्षेत्र में आएँगे। यदि आपको किसी प्रकार से आप उस पर संतुष्ट हैं अपने कॉपियों के मूल्यांकन को देखने के बाद, तो आप इसे कोर्ट में अपील कर सकते हैं, ठीक है। दोस्तों, अब मैं जो बात करने जा रहा हूं कि यदि आप अपनी परीक्षा फल से असंतुष्ट हैं तो क्या आप पीएनपी में अपील दायर कर सकते हैं, क्या इसका पीएनपी जिम्मेदार होगा? तो हम आपको एकदम स्पष्ट कर देना चाहते हैं कि पीएनपी बिल्कुल भी जिम्मेदार नहीं होगा। उसने स्पष्ट रूप से बता दिया था पीएनपी ने कि यदि आपको जो भी आपको कॉपी देखने के बाद समस्या होती है तो ये सब आपका जो है बाहरी मामला, यानी आप कोर्ट के अधीन जाके ये सब चीज़ें कर सकते हैं, लेकिन इसमें पीएनपी बिल्कुल भी इसके लिए जिम्मेदार नहीं है। तो चलिए हम आपको ये न्यूज़ भी दिखा देते हैं। देखिए दोस्तों, इसमें ये बताया गया है न स्क्रूटनी का प्रावधान और न होगी दोबारा जांच। ये है पीएनपी का आदेश। और ये जो परीक्षा बन गई है देश के लिए एक मिसाल बनी है, क्योंकि इतनी ये पहला मौका है जब प्राथमिक स्कूलों में शिक्षक पद पर नियुक्ति के लिए अभ्यर्थियों को इतनी कठिन परीक्षा से गुजरना पड़ रहा है। तो दोस्तों, अड़सठ हज़ार पाँच सौ सहायक अध्यापक भर्ती का परिणाम घोषित होने के साथ ही अभ्यर्थियों में नंबर को लेकर तेज चर्चा हो गई है। कुछ अभ्यर्थी ऐसे भी हैं जो प्राप्त अंकों से संतुष्ट नहीं हैं। ठीक है, लखनऊ की ऋतु का दावा है कि 150 अंकों की परीक्षा में उसे किसी हाल में 100 से कम नहीं मिल सकते थे, जबकि सोमवार को घोषित परिणाम में उसे 69 नंबर ही मिले हैं। हालाँकि ऋतु जैसे अभ्यर्थियों के लिए कोई विकल्प नहीं है, क्योंकि लिखित परीक्षा के लिए 9 जनवरी को जारी शासनादेश में ही सारे रास्ते बंद कर दिए गए थे। शासनादेश के अनुसार उत्तर पुस्तिका की पुनः जांच, पुनः आकलन, पुनः मूल्यांकन के लिए निर्देश व समय इसके संबंध में कोई पत्राचार स्वीकार नहीं किया जाएगा और न ही उस पर कोई कार्रवाई भी की जाएगी। सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकरण डॉक्टर सुत्ता सिंह ने कहा कि शासनादेश के पुनर्मूल्यांकन या स्क्रूटनी की कोई व्यवस्था नहीं है। परीक्षा के बाद उत्तरमाला जारी करते हुए अभ्यर्थियों से ऑनलाइन आपत्तियां ली गई थी। तो कुल मिलाकर यदि आपके कॉपियों से आप असंतुष्ट हैं तो उसके जिम्मेदार पीएनपी बिल्कुल नहीं है, उन्होंने इस बात से स्पष्ट कर दिया है। बाकी आप अपनी कॉपियों को देख सकते हैं, उसकी प्रक्रिया हमने आपको बता ही दी है। तो ये थी दोस्तों हमारे ओर से आपके लिए एक इन्फॉर्मेशन, और शायद ये बहुत बड़ी इन्फॉर्मेशन है आपके लिए जो, जिन लोग जो है परीक्षा फल देखने के बाद असंतुष्ट हैं। और मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है, बहुत बड़ी रिक्वेस्ट है कि आप सभी इसको अधिक से अधिक अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, क्योंकि अभी इसका प्रोसेस बहुत से लोगों को नहीं पता है कि हम कॉपियों को किस प्रकार से देख सकते हैं। तो आप भी जो है सहयोग करें अपने दोस्तों का, जो भी अपने कॉपियों को नहीं देख पा रहे हैं, ठीक है। तो इसी रिक्वेस्ट के साथ हम वीडियो को अपने समाप्त करते हैं। तो ये थी आज की अपडेट। तो चलिए सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए सभी के सभी, और लेटेस्ट न्यूज़ से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं आपसे अगली अपडेट साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। शेयर करना ना भूलें, धन्यवाद।